और वुड मॉर्निंग 11 लाइव कल की क्लाफ में हमने प्रोटीन के बारे में पड़ा प्रोटीन के अंदर प्रेटाइड बोन कैसे बनती है और प्रेटाइड बॉन बनने की तुरह वाटर का मॉलेक्यूल रिलीज होता है इसे हम केते हैं डी हाइड्रेशन पानी का निकलना व एक जिस ज्यानत ना विच्चो आज जो मैं आपको टॉपिक करा रहा हूं नूट कर ले अपने फेर बायो के नोट बुक में नोट कर लें क्योंकि वह एंसे डिडी इसना नहीं दे रखा होगा तो वह मैं करवा रहा हूं आपको ठीक है तो नेक्स टॉपिक है नूपिक अन कॉल्नाइन के अंदर आप नोट कर давайте नुकलीक अचिण निस अच्य पूफ़र बाई निस स्कीर दुट इस पू अच्यized थरेप थ्रे आर्प मेंसर 1869 प्रॉंग पर्टल्स प्रॉंग पर्टल्स ठीक है ते कि कोजि तॊण्ट नुथिं युथिं युथिंते नुथिंध य॥िंध प्रॉंग दियुथिंध टिय॥िंध ती राइबोज नूपलेक एसेड डी ऑक्सी राइबोज नूपलेक एसेड नूपलेक एसेड रिशु बेटा यह नोच कर लो आप बायो मॉलेक्युल के अंदर नेक्स्ट अपिकम नूपलेक एसेड तरहें तो यह अपनी ते पिर बायो के नोटबुक में आप नोट कर लो यह ठीक है नूपलेक एसेड डिसकवरड बाइट रेडरिक मीशर फ्रॉम दफस्ट हैं इन इन नूपलेक एसेड नूपलेक एसेड राइबोज नूपलेक इसेड राइबोज नूपलेक एसेड हां बुच्व ध्यान से देखे 11 क्लास पर देखे आप एक बार बुच्व नूपलिक एसेड यह भी एक बायो मॉलेक्वल है और मेक्रो मॉलेक्टूल है और यह एसिड इंसॉलिबल फ्रेक्शन में रहता है नुकलिक एसिड को 1869 में फ्रेडरिक मीसर ने डिस्कवर किया फ्रॉम दा फस्टेल्स बोर के देखिए स्टॉप दा राइटिंग ड्रॉइंग हां क्या नाम है मनी सभी से कहे रहा हूं ज्यान से स वहां से इनको त्रेड लाइक इस्टॉक्शर को निकाला और इन्हें नू कुलीण कहा तो तो यह दो टाइप के हैं डी एने अ एने और आरने डीने की फुल फॉर्म है डियॉक्सी राइबोज Mucleic Acid Deoxy Ribose Mucleic Acid और RNA की फुल फॉर्म है Ribose Mucleic Acid जनरली जितने भी organism है, bacteria है, eukaryotic cells है, higher organism है, उनमें genetic material के रूप में DNA पाया जाता है उनके जो chromozoom है DNA के बने होते हैं, समझ में आगी बद DNA क्या है, master copy है cell की या life की, DNA के अंदर nitrogen based के form में सारी information store रहती है, ठीक है लेकिन कुछ एक viruses के अंदर, जैसे की coronavirus AIDS का virus, reno virus उनमें DNA नहीं पाया जाता है उनमें RNA पाया जाता है as a genetic material genetic material क्या पाया जाता है, RNA पाया जाता है generally जो higher organism है, eukaryotic cell है, उनमें genetic material DNA है, लेकिन RNA भी होता है, लेकिन RNA का रोल होता है, protein synthesis करना protein synthesis की information रखना ठीक है, तो generally higher organism के अंदर DNA से बनता है RNA, यानि कि DNA के information transmit होती है, RNA में और RNA में जो message होता है, information होती है, genetic code के form में उस basis पर protein का formation होता है, उस basis पर क्या होता है protein का formation होता है, समझ माँ की बात, तो cytoplasm के अंदर RNA, ribosome और इनके सब के दोरा protein का formation होता है, जबकि जो वाइरस नहीं जिनमें RNA पाया जाता है, तो वो जब infection cause करते हैं, तो पहले उनके RNA से DNA बनता है cell के अंदर, वो RNA रिलेज़ करते हैं वो infectious RNA पहले बनाता है DNA, इसे हम reverse transcription कहते हैं, तो DNA से फिर अगला RNA बनता है, फिर उस RNA के basis पर protein बनती है, और वो infection या जो बिमारी हो पाती है, समझ माँ आगी बात या specific protein बन पाती है, तो हम दोनों को वन बाइवन करके पढ़ेंगे, आउनलाइन में जो भी बैटे है, रिश्चु एंड आत्मा, कल से हमारे हां, कल भी रेगुलर रहेगा इलाउं, तो आप अगर रेगुलर आना चाहें, तो आ सकते हैं, नेक्स लेते हैं, बाकि लगबख साड़े बच्चे ऑफ-लाइन ही आ रहे हैं, नेक्स तो DNA को पहले पढ़ेंगे, ठीक है, नोट करते जाएं, साथ साथ में, ऑनलाइन जो बैटे हैं, वो भी नोट करें, ऑफ-लाइन बैटे हैं, वो भी नोट करें, ठीक है, DNA DNA की फुल पर्म है, डियॉक्सी, राइबोज, राइबोज, राइक अक्नीक राइबोज, राइबोज,ायबो,डलाइबोज, राइबोज,ब ड्राइबो法, राइबोज,बोज थेएबग करें, और उय राइबो बैटे-प छेएबोज, तरो राइबोजस,berई,ज.Τ कॉम्पोनेंट्स कॉम्पोनेंट्स में फर्ट है डियॉक्सी राइबोज सुगर डियॉक्सी राइबोज सुगर सेकेंड नाइट्रोजन बेशिज नाइट्रोजन बेशिज यह दो टाइप के हैं फर्स्ट प्यूरीन प्यूरीन भी दो है एडिनीन प्याइबोज प्याइबोजन झाल क्यूर्ण लिर लेश्रोजन क्यूरीन उ झाल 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 तो यह component मैंने लिख दिया हैं और अब मैं structure draw कर रहा हूं DNA की तो आप draw कर लो pencil से draw कर लो जैसे से मैं draw कर रहा हूं फिर एक साथ explain करता हूं मैं ठीक है झाल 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 नोट दाउन कर लो आनायन वासुदेव झाल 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 हाँ जी बच्चो इधर देखें बोर्ड पे देखें आप लोग बच्चो वी आर डिस्कसिंग अबाउट डी एने डी एने डी एने की फुल फॉर्म है डी ओक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिग यह तीन प्रकार के कॉंपोनेंट्स के मिलने से बनता है फॉर्स्ट है डी ओक्सी राइबोज सुगर यह एक फाइफ कार्बन की सुगर है इसमें सेकिंड जो कार्बन होता है उसके उपर एक ऑक्सिजन की डेपिशेंसी होती है ज्यान से देखिए डी ओक्सी राइबोज सुगर इस दा फाइफ कार्बन सुगर और इसके सेकंड कार्बन पर एक oxygen की कमी रहती है, deficiency होती है और इसलिए इसे deoxyribos sugar कहते हैं सकेंड लेते हैं nitrogen basis nitrogen basis vitro cyclic organic nitrogen containing compound है यह दो होते हैं purine and pyrimidine purine दो हैं बचों adenine and guanine adenine को A शेशो करते हैं, guanine को D शेशो करते हैं pyrimidine के दो है thymine and cytosine pyrimidine को T शेशो करते हैं, cytosine को T शेशो करते हैं तो लेते हैं phosphate group phosphate group खीक है तो उसके अब जो deoxyribos sugar हैं मैं वो भी बनाई देता हूँ, आपको समलने में आसानी रहेगी पहले मैंने बनाई भी यह जिसे कि यह deoxyribos sugar है यह जुदाओ वीरो अगलिप्टार करते हैं वह कुछाओ वीरो भी मैं वोट करते हैं है यह यह बच्छों देखे यह डियॉफ्सी रइबो सुगर यहाँ यह स्टेकंड अर्वन और यह थर्ड स्ट्रम्वर्ण और यह सुगर्ण बोर्ड पर देखते हैं यहां से तो nitrogen base जोड़ता है, कोई एक, कोई भी एक, adenine, guanine, thymine, कोई भी एक, ठीक है, तो बनता है nucleoside, और तो यह CH2OS रूप है fifth carbon, यहां से जोड़ता है phosphate, क्या जोड़ता है, phosphate, तो बनता है nucleotide, deoxynucleotide, तो कई सारे deoxynucleotide के bond बनाने पर क्या बनता है, DNA बनता है, तो DNA is the polymer of deoxynucleotide, DNA is the polymer of deoxynucleotide या nucleotide, बताये समझ में आया निया है, आ गया, तो यह concept है, बच्छो, clear हो गया, तो आपके, यहां पर मैंने यह बता दिया, अच्छा, अब देखे आपको, यह DNA की structure है, DNA की structure दी थी, वाट्सन एक क्रिक ने, 1953 में, 1953 में, जेम्स बी वाट् और फ्रांसिस क्रिक ने, DNA का मॉडल दिया, और यह मॉडल है, बी DNA का, DNA भी कई तरीके के है, structure के आदार पर, A, B, C, Z, DNA, अलग-अलग DNA, ठीक है, मनिस बोड पर देख लो इस बार, तो यह बी DNA का मॉडल में समझा रहा हूं, जो की double stranded है, double stranded का मतलब ब्लू भागे हैं इसके स्ट्रेंड है, बत्चो, 3 प्राइम से 5 प्राइम, और एक स्ट्रेंड है यह, 5 प्राइम से लेकर 3 प्राइम, मतलब यह समझ में आया है, आ गया, यहां पर 3 और 5 का मतलब यह है, कि यहां देखें बत्चो, यह 1st कारबन, यह 2nd, यह 3rd, यह 4th, और यह 5th, तो यह जो सुगर है, यह यहां पर उल्टी होती है, उल्टी होती है, तो यह जो रियक्टिव ग्रोप है, यह यहां होता है, तो यह 5th कारबन, फिर अपन काउंटिंग अंदर से करता है, काउंटिंग हमेसा अंदर से करेंगी, तो मालनों सुगर यहां पर सीजी है, तो 1, 2, 3, 4 और 5, तो फि प्रश्ग केने का दागा होता है दागा बना होता है था गारमपन का यहां पर यह यह जो ना यहां पर मानलो प्रड़र आ गया यह यहां पर अगली शुगर आजाएगी तो यहां यह जो है ना प्रॉणड बना लेगा पॉरीं तो यह यू बता देता है इस सरी के से तो यह जो फॉस्पेट डूरूप है जो समझाने के लिए बता रहा हूं कि एक तरफ तो थर्ड कार्बंड से बना रहा है एक तरफ तो इसे कहते हैं वो सुगर और फॉस्पेट के बने होते हैं अब नाइट्रोजन बेस अंदर की तरफ होता है जैसे कि इस सुगर से एडिनीन घुड़ावा है और इस सुगर से थाइमीन तो हमेशा ध्यानक नावच्ट प्यूरीन पाइलमीडिन के साथ में बॉन्ड बनाता ह और जो गोगनीन है यह के साथ में ट्रिपल हीड्रोजन बनाता है तिया है आदीनीन और ट्रिपल हाईडरोजन ऐड्रोजन अधायदें दॡबल हाईडरोजी वंड थाईमीन अधेमीन ब bisogत होती तोनों दागे बंदे रहते हैं बॉन्ड की वजह से यह एक कोईल है मतलब दागा होता है यूप उता है ऐसे सीधा-सीधा नहीं है लुव से इंडर इंडर टोन टैने यहां मैंने नाइट्रोजन बेस लिके नहीं डैस करके बता दिया मैंने यहां भी लिके नहीं डर्स करके बता दिया थे समझाने के लिए हैं तो वन्डू तू थी और वाई शिख इवन एक नाइन स्मझाइं तो टैन बेस्पेर पाई जाता है एक कोईल के अंदर तो एक कोईल की जो लेंथ है वह थी इस हटीफोर एंगस्टॉम कितनी ओती है ग्रूच के डीजिट की डिस्टेंस दिवाली यह आएगी 3.4 एक्ष्टरॉप या .34 ननोमीटर और डागों के बीच का दामीटर आएगा वह त्वन्टी एक्ष्टरॉप यह त्वन्टी इंट ननोमीटर बताइए समझ में नहीं आ और यहाँ पर यह जो ग्रूव है या कहां से माइनर ग्रूव और यह मेजर बात तो यह बच्चो DNA की structure है जो आपको मेरे को समझानी थी clear है B DNA के अंदर total 10 base pair होते हैं अब एक चीज़ और मैं बताने वाला हूँ DNA के अंदर जो 3 prime से 5 prime का जो strand होता है जिस strand की polarity 3 prime से 5 prime है उसे हम कहते हैं anti sense strand or template strand anti sense strand और template strand जो दूसरा दागा है 5 prime से 3 prime वाला वह actual में उसको cover करता है cover करता है उसको protection देता है उस information को तो जो second दागा है वह complimentary होता है मानलो आपको कोई कहें के एक जागे पर मानलो A है G है T है C है यह है तो आप अपोजिक जागे पर आपको बता सकते हो कि क्या होगा editing के सामने मिशा time ही नाएगा going in के सामने cytos ही नाएगा clear होगी बात आपके तो यह सीज मैं बताना चाहरा था तो जो second 5 prime से 3 प्राइम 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 पर यह नाइड्रोजन बेस है इस ही इस ही इस ही बताइए सामने वाले यह anti-science strand है बताइए science strand पर क्या क्या होंगे कि इस ही जी इस ही इस ही यह आप मिकाल सकते हो यह नीट में क्वेश्चन आता है एक क्वेश्चन यह जरूर आता है ठीक है तो यह आपका भी त्यार हो गया यह क्वेश्चन ठीक है अच्छा एक सी जौर आप 12 में पढ़ेंगे 12 में मैं इस चत्र को दो मैने का चत्र यह आप और पढ़ाएंगे डीने के अंदर यह आरेने बनता है डीने के अंदर क्या बनता है आरेने बनता है उसकी जो इनफॉर्मेशन होती है वो एक्जिक सेम होती है जो किसके शैंस डीने के जो एंटी सैंस देंस जो जो ना इसके जैसी इनफॉर्मेशन होती है आरेने के उपर तो यानि कि आपको कोई कहें कि सैंस फेल रहा होगी लेकिन यह फर्क रहेगा थाइमील के जगे वहां पर यूरेसिल पाये गाए तो इस इंफरमेशन का मुने जगे एडिमीन के जगे नहीं एडिमीन के डिमीन तो आगया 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 तो डिये ने समझ में आगया गया डाइग्राम बना लिया अगया ने फिए प्राइम से फाइफ प्राइम वाला को एंटी सेंस टेंप्लेट इस्ट्रेंड है थी प्राइम से फाइफ प्राइम ट्रेंड जो जिस्ट्रेंड है उसे हम कहते हैं एंटी सेंस एंटी सेंस और टेंपलेट बैंट ए Beim, ए इस यि बहु आप द्यां तरुशंच तली बार दॉग हम्हें आप दी चैसेंज एजश strand or template template strand or template strand template strand three prime does five prime polarity strand is called anti-sense strand or template strand because because actually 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 it carries the it carries c-a-r-r-i-e-s it carries the genetic information genetic g-e-n-e-t-i-c genetic information genetic information full stop next line me likely likely jay five prime dash three prime five prime dash three prime polarity polarity strand is called strand is called sense strand sense strand or coding strand or coding strand it covers the it covers the it covers the genetic information of genetic information of anti-sense strand it covers the genetic information covers the genetic information of anti-sense strand anti-sense strand clear so it's now the next but thing is do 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 oh कि एसेड़ राइबोज न्यूक्लिक एसेड़ राइबोज न्यूक्लिक एसेड़ इसके कॉम्पोनेंट लिखिए बच्छो फटा-फट से कॉम्पोनेंट में फ़स्ट है राइबोज सुगर यह फाइफ कारबन की सुगर है तेकें लेते हैं नाइट्रोजन बेसेज नाइट्रोजन दो सिज्ट नाइट्रोजन बेसेज में दो हैं एक तो हैं प्यूरीन प्यूरीन में एक तो है एडिनीन गौैनीन और सेकिंड है और प्यूरीन प्यूरीमीडीन में दो है यूरेसिल यूरेसिल और साइटोस्थीन वो में जाएए प्यूरीन प्यूरीन और साइटोस्थीन इसका कॉंपोनेंट है फॉस्पेट फॉस्पेट ग्रुप यह नोट कर लो फॉस्पेट ग्रुप हिर्ण राइसटिव प्यूरीं और प्यूक्लित इस सब्सक्राइट क्योंकि यह इस सब्सक्राइब प्यूरीम अप्युक्य रैइब आर आए ऋर्ड़ राइक ताइड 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 मैं यहां लिख देता हूं जो से की डियॉक्षी राइबो नियूक्लियो ताइड एरी सेकेंड है राइबो नियूक्लियो टाइड राइबो नियूक्लियो ताइड तो डियूक्षी राइबो नियूक्लियो टाइड और जो आरेने हैं आरेने इस दा पॉलीमर ऑफ राइबो नियूक्लियो टाइड तो आज की क्लास के लिए इतना ही करेंगे नेक्स्ट पार्ट जो है नेक्स्ट क्लास में डिसक्स करेंगे हम झाल